punjab congress में चल रही कलह के बीच पूर्व मुख्यमंत्री captain amarinder singh राजधानी दिल्ली से चंडीगढ़ पहुंचे। उन्होंने पत्रकारों से बात करते हुए एक बार फिर से दावा किया कि वह भारतीय जनता पार्टी में शामिल नहीं होने जा रहे हैं। हालांकि वह कांग्रेस से जरूर इस्तीफा दे देंगे। कैप्टन ने navjot singh sidhu पर एक बार फिर से हमला बोलते हुए कहा कि वह आदमी punjab के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। captain amarinder singh दो दिन पहले दिल्ली पहुंचे थे, जहां उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से मुलाकात की थी। दोनों के बीच हुई मुलाकात के बाद अनुमान जताया जा रहा था कि कैप्टन BJP का दामन थाम सकते हैं। हालांकि उन्होंने इसे खारिज कर दिया था। navjot singh sidhu पर हमला बोलते हुए captain amarinder singh ने फिर से कहा कि वह punjab के लिए ठीक नहीं है। amarinder singh लंबे समय से सिद्धू पर निशाना साधते आ रहे हैं। दोनों कई मुद्दों पर आमने-सामने आ चुके हैं। मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद कैप्टन ने सिद्धू पर इमरान खान और बाजवा से मित्रता होने तक के गंभीर आरोप तक लगाए थे।